है वह सब राड़ देशी राड़ इस्टार में लेकुम बैक तो मैं चनल और आज के वीडियो में आप लोगों साथ शेयर करने जारा हूँ थिंग्स करने जो चीज मुझे पसंद नहीं मेरी तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो को सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल प्रस्ट बेल आइकन वालवेज के नोटिफिकेशन अबाट माई न्यू वीडियो सो राइट फर्स्ट फॉल जो इसका ओबरॉल लुक है वह बहुत ही ज्यादा आट्रेक्ट करता है मुझे और जो इसका डिजाइन है वह आपको पता होगा इसके जो प्रीमियम बाइक है यह मारवन और और इसकी जो फेरिंग से वह भी काफी प्रीमियम देखती है तो जो इसका पहला प्लस पॉइंट है और जो की कह सकते हैं कि जो बहुत ही पसंद करने वाली चीज़ है वह इसका ओबरॉल लुक तो आप इसको किसी भी एंगल से देख ले एक आपको एक कंप्लेट स्पोर्स बाइक लगेगी और कोई भी देख किसको नहीं बहुत सकता कि यह इंटी लेवल की स्पोर्स बाइक है और एक्सो पच्वाइन की बाइक में चल्फ पर लिवल की सकते है और उसमें आप अपने नाम को एंटर के सकते हो एक बहुत ही अच्छा फीचर है और मैंने आज किसी भी बाइक में नहीं देखा कि कोई ऐसा फीचर इसमें अबलेवल हो एंड निक्स को इसका उसनें और अपने बार्ट वाइब को काफी ज्यादा प्रीवेम दिक्टी यह और इसका फंडल करेंगि को ऐसको अरभिए को आप को 5 में चला रहे घर 6 दावाल जाता है जो की एक बहुत ही च्छी वात है क्यूंकि 125cc की बाइक भी इतना एवरेज निकाल रही है यह बात करते हैं the things which I don't like in R15VT तो सबसे पहला जो है इसका aggressive driving posture हलाकि यह उतना भी ज्यादा uncomfortable नहीं है धिरे-धिरे चलने के बाद आपको आदत हो जाती है कि बीना ABS के आप high speed में drive नहीं कर सकते हो तो इसमें ABS नहीं है तो आपको थोड़ा सा संबल की गाड़ी को चलाना पड़ता है जो थर्ड चीज है जो कि इसमें थोड़ा सा मुझे डिस पॉंट लगी वह इसका है लाइप इसमें dual LED हैडलाइप का सेटप दिया हुआ है बट इसकी जो इंटेंसिटी है वह उतना up to the mark नहीं है लास्ट इंग जो वी थी ओनर्स कंप्लेंड कर रहे हैं वह इसकी विल्ट क्वाल्टी तो बहुत साह लोगों ने कंप्लेंड कि bit the फस्ट लेंट दो फॉबुकर सब्सक्रीज ए सब्सक्रा इस बाएप लगए जो जा इस बीडियो, इसलिए टिल थिल्यो यं भी सf की रढगए अ क्वाल्टी सब्सक्राइब एपपिने भी यह विल्ट दू.